कल्पना करें यदि आप अपने दिमाग को एक ऐसी मशीन में प्लग इन कर पाते जो आपके शेष जीवन को खुशियों से भर दे। यदि आपको ऐसे जीवन के लिए साइन अप करने का मौका मिले तो आप क्या करेंगे? ये वही प्रश्न है जिसे दार्शनिक रॉबर्ट नोजिक ने एक विचार प्रयोग के माध्यम से पूछा, जिसका नाम उन्होंने एक्सपीरियंस मशीन रखा था। ये प्रयोग हमें एक ऐसी दुनिया के बारे में सोचने को कहता है जिसमें वैज्ञानिकों ने एक ऐसी मशीन बनाई है जो केवल खुशी से युक्त और दर्द रहित जीवन की गारंटी देने वाले असली जीवन का अनुकरण करती है। तो इसमें क्या गड़बड़ है? आपको असलियत को हमेशा के लिए पीछे छोड़ देना होगा, लेकिन आप शायद ही अंतर जान पाएँगे। आपके अनुभवों को असलियत से अलग नहीं पहचाना जा सकेगा। जीवन के सहज उतार चढ़ावों की जगह केवल चढ़ाव ही चढ़ाव होंगे। सुनने में शानदार लगता है ना? यह एक आकर्षक प्रस्ताव की तरह लग सकता है, पर यह उतना आदर्श नहीं है जितना लगता है। प्रयोग को वास्तव में एक दार्शनिक विचार का खंडन करने के लिए रचा गया था, जिसे सुखवाद कहते हैं। सुखवादियों के अनुसार खुशी को अधिकाधिक करना जीवन की सबसे अहम चीज़ है, क्योंकि खुशी जीवन द्वारा दी जाने वाली सबसे बढ़िया चीज़ है। सुखवादियों के लिए सबसे अच्छा विकल्प जो कोई भी व्यक्ति खुद के लिए चुन सकता है, वो चीज़ है जो उसे बिना किसी दर्द के सबसे अधिक खुशी प्रदान करती है। शून्य दर्द के बिना असीमित खुशी अधिकतम आनंद के बराबर होती है। दूसरे शब्दों में ठीक वही परिदृश्य जो एक्सपीरियंस मशीन प्रदान करती है। इसलिए यदि आपको सुखवाद अच्छा लगता है तो मशीन में प्लग करने के लिए सोचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन क्या होगा यदि जीवन में खुशी के अलावा और चीज़ें भी हो तो? नोजिक के अनुसार वे अपने एक्सपीरियंस मशीन विचार प्रयोग से यही प्रदर्शित करने की कोशिश कर रहे थे। मशीन के अधिकतम खुशी देने के वादे के बावजूद उसे प्लग इन न करना ही ठीक लग रहा था, जैसा कि अन्य प्रयोगकर्ताओं को भी महसूस हो रहा था। पर कौन सी चीज़ हमें चरम खुशी के भविष्य का चुनाव करने से रोक सकती है? इस परिदृश्य पर विचार करें। बेट्सी और जैंडर प्यार के बंधन से जुड़े हुए हैं। बेट्सी तो पूरी तरह से दीवानी हो गई है और बहुत बहुत खुश है। लेकिन बेट्सी की जानकारी के बिना जैंडर का उसकी बहन एंजेलिका के साथ रोमांस चल रहा है और वे एक दूसरे से मिलते हैं और उनके बीच प्रेम पत्रों का आदान प्रदान भी चल रहा है। यदि बेट्सी को इस बारे में पता चल जाता है तो उसका जैंडर और एंजेलिका दोनों के साथ उसके संबंधों को नष्ट कर देगा और इस अनुभव से वो ऐसे टूट जाएगी कि वो फिर कभी प्यार नहीं करेगी। क्योंकि बेट्सी जैंडर की बेवफाई से अनभिज्ञ होते हुए खुश है, सुखवादी कहेंगे कि बेहतर है कि वो अंधेरे में ही रहे और अपनी बेतहाशा खुशी का आनंद लेती रहे। जब तक बेट्सी को रिश्ते के बारे में पता नहीं चलता है, तब तक उसका जीवन वैसे ही खुशी से भरा रहेगा जैसे अब है। तो क्या बेट्सी को उसकी स्थिति की सच्चाई जानने का कोई मूल्य है? कल्पना करें कि आप बेट्सी हैं, क्या आप सच्चाई जानना चाहेंगे? यदि उत्तर हाँ है तो आप ऐसा विकल्प चुनेंगे जो आपकी खुशी को एकाएक कम कर देगा। तब शायद आप मान जाएँगे कि जीवन में ऐसी चीज़ें भी हैं जिनका मूल्य खुशी से ज़्यादा है। सच्चाई, ज्ञान, अन्य मनुष्यों के साथ प्रामाणिक जुड़ाव, ये सारी चीज़ें उस सूची में आ सकती हैं। सच को कभी भी जाने बिना बेट्सी वास्तव में अपनी व्यक्तिगत एक्सपीरियंस मशीन में जी रही है। खुशी की ऐसी दुनिया जो असलियत पर आधारित नहीं है।
ये प्रेम त्रिकोण एक चरम उदाहरण है, पर यह हमारे द्वारा रोज़मर्रा के जीवन में लिए गए कई फैसलों को प्रतिबिंबित करता है। तो आप चाहे बेट्सी के लिए चुन रहे हों या खुद के लिए, आपको क्यों लग सकता है कि वास्तविकता महत्वपूर्ण है? क्या असली अनुभव में निहित मूल्य है, चाहे वे सुखद हों या पीड़ादायी? क्या आपको खुद भी असली जीवन की खुशियाँ और तकलीफें अधिक अहम लगती हैं? नोजिक का प्रयोग सभी उत्तर प्रदान नहीं कर सकता है, लेकिन हमें ये सोचने पर मजबूर करता है कि क्या असली जीवन अपूर्ण होने के बावजूद प्लग इन करने की खुशी से परे कुछ आंतरिक मूल्य रखता है। अगर आप सीखना पसंद करते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हर हफ़्ते हम बयम हत्थाता के विज्ञान से लेकर फुटबॉल की भौतिकी तक हर चीज़ पर नए वीडियो प्रकाशित करते हैं। लाइन पर रहें और जिज्ञासु बने रहें।